So hello everyone this side Pawan Soni I hope आप सभी अच्छे होंगे और हेल्दी होंगे और आज के सेशन के लिए उतने ही एक्साइटेड होंगे जितना मैं हूँ आपको सभी को सेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो एक एक्टिविटी को फॉलो करें, जिस किसी ने भी आपको लिंक प्रोवाइड किया सेशन का, उसको स्क्रीनशॉट ड्रॉप करें और एक मैसेज डाल दें that I am in live session of Pawan Soni sir and इस सेशन में आपको बताऊँगा कि Active और Passive Income की पावर क्या है और इस Active Passive Income की नॉलेज से आप कैसे अपने इस सफर को, ठीक है, जो आपका ये सफर हमारे साथ शुरू होने वाला उसको एक बेहतरीन सफर बना सकते हो। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट फॉरवर्ड करें और इस टॉपिक के लिए डायरी पेन लेके बैठे क्योंकि टॉपिक में काफी इंफॉर्मेटिव नॉलेज है जो आपको मिलेगी और वो आपने डायरी एंड पेन लेकर राइट डाउन भी करनी है। Because knowledge का फायदा जब भी जब उसको आप इंप्लीमेंट भी करो without implementation you can't do anything okay so be fast मैं सेशन को विद इन टू मिनट्स कंटिन्यू कर रहा हूँ। आपके बाद इसके बाद मैं अपनी स्लाइड्स आपके साथ शेयर करूँगा एंड उसके बाद हम अपना सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जल्दी से जितने भी यहाँ पे पार्टनर्स हैं, इस एक्टिविटी को फॉलो करें। फास्ट ये तुम्हारे किचन की आवाज मैं बता रहा हूँ। सो ऑलमोस्ट सभी ने एक्टिविटी फॉलो कर ली है, ठीक है, और एक्टिविटी फॉलो कर ली है दैट्स ग्रेट अब मैं आपके बीच में स्लाइड शेयर कर रहा हूँ। तो सभी पार्टनर्स जितने भी हमारे बीच में हैं, सारे Active होके बैठे हैं, क्योंकि Active होके बैठोगे जब भी आपको ये सेशन समझ आने वाला है। ओके सो मैं अपने वीडियो ऑफ कर लेता हूँ सो that आपका सारा फोकस मेरी दी हुई स्लाइड्स पे रहे और आप स्लाइड्स की हेल्प से मेरे सेशन को समझ पाओ ईजिली ठीक है? तो मैं वीडियो ऑफ कर रहा हूँ अपनी और सेशन को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। सो वेलकम करता हूँ मैं आप सभी का हमारी विन कम्युनिटी में, जिस कम्युनिटी की हेल्प से आप बहुत अच्छे लेवल पे ग्रो हो सकते हो, क्योंकि देखो इंडिया में जिस लेवल पे अनएम्प्लॉयमेंट चल रही है है ना? तो उस अनएम्प्लॉयमेंट को देखते हुए ना आज गवर्नमेंट भी ना एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ यूथ को ना पुश कर रही है। जैसे अगर मैं बात करूं, मैं पहले भी अपने सेशंस में बता चुका हूं कि कितने सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में डिप्लोमा कोर्सेज आ रहे हैं हमारी इंडस्ट्री के, जिसे डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री बोला जाता है, है ना। अब कईयों का ओपिनियन इसको लेके नेगेटिव है, किसी कईयों का ओपिनियन इसको लेके पॉजिटिव है है ना? अब नेगेटिव पॉजिटिव ओपिनियन का रीजन ये है कि देखो, कईयों ने अपने टाइम पे एक्सपीरियंस अच्छा लिया है, कईयों ने अपने टाइम पे एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं लिया है, क्योंकि इंडस्ट्री है तो हर इंडस्ट्री में स्कीम स्कैम्स होते ही होते हैं। जैसे अगर आप मैं बैंकिंग बैंकिंग सेक्टर की मैं बात करूँ तो इतने सारे बैंक्स हैं, है ना? किसी एक बैंक में अगर कोई फ्रॉड हो जाता है ना तो हम कई बार क्या होता है कि सारे बैंक्स को ना मतलब कि क्या करते हैं ब्लेम करना स्टार्ट कर देते हैं कि इस बैंक में भी फ्रॉड हो सकता है। जैसे भी आपको पता है कि कितने बैंक्स के सीईओ हैं, उन्होंने काफी बड़े बड़े घोटाले करे हैं, है ना? और वो फॉरेन शिफ्ट हो गए, तो बहुत सारे ऐसे ऐसी चीजें आती हैं जो हमारा ट्रस्ट ना उस चीज से उठा देती हैं। फिर हम सोचते हैं कि बैंक भी सेफ नहीं है आज की डेट पे। ओके, तो ऐसे ही जो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री है, इसमें कुछ ऐसी कंपनीज आई जिन्होंने इस इंडस्ट्री की बोल सकते हैं फेस वैल्यू को टोटली डाउन कर दिया, क्योंकि कहीं पे कहीं पे इन्वेस्टमेंट स्कीम आई, ठीक है, और कहीं पे ऐसी स्कीम्स का ही बोल जिन्होंने ये रिप्रेजेंट किया कि हम आपका जो मनी है वो डबल कर देंगे। अब बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिन्होंने मतलब लोगों को मैनिपुलेट करा और मैनिपुलेट करके अपना प्रॉफिट लेकर और रातों रात वो कंपनी अपना भाग गई, है ना। तो इस चीज को हम अच्छे से जस्टिफाई कैसे कर सकते हैं कि आप एक अच्छी इंडस्ट्री के साथ काम कर रहे हो, ठीक है, अगर आपको राइट नॉलेज होएगी तो, है ना। अब जैसे मैंने आपको बताया कि लास्ट सेशन में मैंने बताया था कि आईडीएसए भी एक चीज है। आईडीएसए क्या है? इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन, ठीक है। इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन में जितनी भी रजिस्टर्ड ब्रांड्स हैं, जितनी भी रजिस्टर्ड ब्रांड्स हैं, वो वहाँ पे अपना रजिस्टर्ड है, जहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो कि गवर्नमेंट ने किसको अप्रूव किया है और किसको देखा जाए उस लिस्ट से बाहर निकाला है, है ना। काफी कंपनीज को बैन भी किया गया है, तो ये चीज है। और फॉरएवर लिविंग आईडीएसए की लिस्ट में बहुत अच्छे लेवल पे है। और इंडिया की अगर बात करूँ, उसको ऑलमोस्ट 23 इयर्स हो चुके हैं। टू थाउजेंड में इंडिया में आई थी और आज 2023 ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका है, है ना। तो ये चीज़ है। अब हमने देखना है कि ना हम इस इस इंडस्ट्री के साथ अपना फ्यूचर कैसे लगा सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बिजनेस ये ऑनलाइन है और आपको पता होगा कि कोई भी बिजनेस हो वो टर्नओवर पे चलता है। आप जितनी भी टर्नओवर करते हो, ठीक है, उस अकॉर्डिंग आपको आपकी इनकम मिलती है। अपना पहले निकालते हो कि आपने प्रोडक्ट्स में कितना इन्वेस्ट किया, उसके बाद अपना आप अपनी सेविंग्स कितनी है वो वो अपना प्रोडक्ट में से साइड करते हो कि आपकी जो सेल जनरेट हुई है या जो जो भी हुआ है उसमें से। तो यहाँ पर भी जितना भी आप टर्नओवर करते हो उस टर्नओवर के हिसाब से आपको एज पर मार्केटिंग प्लान आपको आपका रिवॉर्ड मिलता है, जैसे बोनस के तौर पे फॉरएवर लिविंग आपको पे आउट प्रोवाइड करती है, है ना। तो ये चीज है। अब इस इंडस्ट्री को स्टार्ट करने से पहले हमें ना काफी टॉपिक्स क्लियर करने पड़ते हैं कि लाइक इसका बेस कैसा है। बेस मतलब कि हमें हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के प्रोडक्ट्स की नॉलेज लेनी पड़ती है, है ना। हमें एलो ड्रिंक्स की नॉलेज लेनी पड़ती है, हमें skin care, personal care knowledge लेनी पड़ती है, सो that हमें इंडस्ट्री का जो बेस है, इंडस्ट्री का जो बेस है उसके बारे में हमें नॉलेज हो, क्योंकि जब तक हमें बेस की नॉलेज नहीं होगी ना तब तक हम कुछ भी नहीं कर पाएँगे। वो आप बिजनेस बोल लो, वो आप बोल लो कि कोई हमसे बिजनेस के बारे में पूछ ले, तो हमें नॉलेज ही नहीं होगी जब तक हमें बेस की नॉलेज नहीं होगी प्रॉपर, है ना। और बेस की नॉलेज हम इसलिए ले रहे हैं कि अपनी फील्ड के हम माहिर बने। बेशक हमने यहाँ पे सामान नहीं बेचना। कई लोगों को क्या लगता है कि अगर प्रोडक्ट्स पे डील कर रहे हैं it means हमें प्रोडक्ट्स को ना सेल करना पड़ेगा डोर टू डोर, तो ऐसा नहीं है, है ना। मैं आपको ये चीज इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बिगिनर्स को ना मोस्टली ये इशू आता है या ये बोल सकते हो डाउट आता है कि मैं इसमें मुझे प्रोडक्ट्स तो नहीं बेचने पड़ेंगे, मतलब ऐसी ऐसी चीजें आती हैं। तो इसलिए हमें हर चीज की नॉलेज का होना जरूरी है। अब यहाँ पर ना काफी ट्रेनिंग्स ऐसी होती हैं जो माइंडसेट को लेके भी होती हैं, और कई ट्रेनिंग्स ऐसी होती हैं जो इन्फॉर्मेटिव होती हैं हमारी ब्रांड को लेकर, जैसे मार्केटिंग प्लान। मार्केटिंग प्लान में क्या पता लगता है आपको कि कितने सीसी में आपका बिजनेस स्टार्ट होगा, टू सीसी है क्या, टू थाउजेंड पॉइंट्स अपनी आईडी पे हमने कैसे कलेक्ट करने हैं डिस्ट्रीब्यूटर बनने के लिए, है ना। हमने यहाँ पे सुपरवाइजर लेवल पे कैसे आना जिसपे हमें मतलब वॉल्यूम बोनस आना स्टार्ट हो जाए, मैनेजर लेवल पे हमें कितने परसेंटेज किस किस से मिलेगा हमें वो पता लगता है। तो ऐसे ही ना आज की जो ट्रेनिंग है, आज की जो ट्रेनिंग है वो है एक्टिव एंड पैसिव इनकम को लेकर। इस ट्रेनिंग की अगर मैं बात करूं, खास बात ये है कि हमें ना ना कि सिर्फ इस इंडस्ट्री की, हमें इस पूरे देखा जाए ना इस फाइनेंशियल वर्ल्ड की ना नॉलेज हमें इस ट्रेनिंग से मिलती है, क्योंकि यहाँ पर हमें ना मतलब शीशा दिखाया जाता है कि हम अभी तक कहाँ पर थे और आने वाले टाइम पे हम कहाँ पे कहाँ तक जाने वाले हैं अगर हम इन चीजों को फॉलो करेंगे तो, नहीं फॉलो करेंगे तो हम कहाँ पे रहने वाले हैं। एक्टिव एंड पैसिव इनकम का सबसे मतलब मैं सिंपल वे में आपको मीनिंग बताऊं तो एक्टिव का मतलब होता है एक्टिव, जब तक आप एक्टिव हो तब तक आपको इनकम आ रही है। पैसिव इनकम का मतलब है कि अगर आप एक्टिव नहीं भी हो, ठीक है, आप बैठे कहीं हो पर आपको पैसा बहुत जगह से आ रहा है। तो एक्टिव और पैसिव इनकम में जो फर्क और कैसे आप पैसिव इनकम को जनरेट कर सकते हो उसका थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डिफरेंशिएट किया हुआ है, जो बहुत अच्छे लेवल पे आपको मैं गाइड करने वाला हूँ आज, ठीक है। सो my self Pawan Soni, इस इंडस्ट्री में अच्छे लेवल पे मैं वर्क कर रहा हूँ। पिछले मुझे काफी सालों का एक्सपीरियंस है, ऑलमोस्ट मुझे फोर इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं, ऑलमोस्ट लगा लो आप, ओके, और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस इंडस्ट्री के साथ कैसे अपना फ्यूचर लगा सकते हो और इस टॉपिक को अच्छे से सुनना, क्योंकि ये टॉपिक, इसे हॉट टॉपिक का नाम आप दे सकते हो, है ना। बिगिनर्स के लिए ये हॉट टॉपिक है, क्योंकि हमें ऐसी नॉलेज ना ही स्कूल ना ही किसी यूनिवर्सिटी में हमें कहीं पे ऐसी नॉलेज नहीं मिलने वाली, क्योंकि इसे बोलते हैं फाइनेंशियल नॉलेज। और आपको पता है कि स्कूल एंड यूनिवर्सिटीज हमें एकेडमिक नॉलेज तो दे देता है, बट फाइनेंशियल नॉलेज हमें नहीं प्रोवाइड करता। Okay, so how many of you are excited? कितने पार्टनर्स आप में से एक्साइटेड हैं आज के सेशन के लिए? यहाँ पे लाइक का बटन आपको दिख रहा होगा यूट्यूब पे, उसको प्रेस कर दो, सो that मैं आपकी जो एक्साइटमेंट है उसको मैं जज कर पाऊंगा कि मेरी ऑडियंस कितनी ज्यादा एक्साइटेड है आज के सेशन के लिए। और उसके बाद मैं अपना सेशन को मैं कंटिन्यू करता हूँ। सो बी फास्ट गाइस, जितने यहाँ पे पार्टनर्स हैं जल्दी से अपना रिस्पॉन्स दें। ओके, तो मुझे काफी ज्यादा जूम पे मुझे मैसेजेस आ रहे हैं। जूम पे हमारे साथ 500 प्लस पार्टिसिपेंट्स कनेक्ट हैं और हमारे साथ यूट्यूब पे भी मैं देख रहा हूँ हमारे पास मोर देन 600 ऑडियंस हमारे साथ जूम यूट्यूब पे कनेक्ट हो चुकी है। So very great, very great.
तो ऐसा है कि आज के सेशन के लिए सभी एक्साइटेड है तो मैं सेशन स्टार्ट करना चाहूँगा। तो जैसे मैंने आपको बताया कि there are two types of education हमें दो तरह की जो एजुकेशन है वो मिलती है। पहली आप यहाँ पे देख सकते हो फ़र्स्ट होती है एकेडमिक एंड सेकंड होती है अपना फाइनेंशियल नॉलेज ओके तो सबसे पहले हम जानेंगे cash flow cash flow quadrant देखो दुनिया में ना चार तरीके से पैसे कमाए जा सकते हैं, ठीक है? और वो इजिली इस क्वाड्रेंट में ना एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है? और ये कैश फ्लो क्वाड्रेंट की मैं बात करूँ किसने इन्वेंट किया था, जिनका नेम है रॉबर्ट कियोसाकी, ठीक है? जो फाइनेंशियल गुरु फाइनेंशियल एडवाइजर बोले जाते हैं, उन्होंने एक फ़ेमस बुक लिखी थी, जिसके मिलियंस ऑफ़ ये परचेजर थे। अगर आप मैंने नाम अगर आपको याद हो, ठीक है? Robert Kiyosaki okay rich dad poor dad उन्होंने एक बुक लिखी थी। इस बुक का नेम ऑलमोस्ट सबको पता होगा रिच डैड पुअर डैड काफ़ी फ़ेमस बुक है। तो उसमें इस कैश फ्लो क्वाड्रेंट का ज़िक्र किया गया है है ना? अब ई एस बी I है क्या? E for employee B for business owner S for self employed I for investor तो इन चारों चीज़ों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मैं लेफ़्ट और राइट क्वाड्रेंट को पहले एक्सप्लेन करूँगा। पहले मैं लेफ़्ट क्वाड्रेंट को एक्सप्लेन करता हूँ, जो कि ई क्वाड्रेंट है। ई क्वाड्रेंट का मतलब ये होता है एम्प्लॉय एम्प्लॉय कौन है? जो जॉब कर रहा है। एम्प्लॉय वो है जो जो जॉब कर रहा है, वो अपना टाइम सेल कर रहा है, वो अपना टाइम दे रहा है, उसको इनकम आ रही है। वो अपना टाइम दे रहा है, उसको इनकम आ रही है। एंड दूसरा है सेल्फ एम्प्लॉयड जो दे, देखा जाए खुद की ही शॉप पे जॉब कर रहा है। मतलब कि उसने अपना एक अपनी एक शॉप ओपन कर ली है है ना? उस पर वो वो बैठा हुआ है टाइम वो भी दे रहा है उसको टाइम देने के पैसे आ रहे हैं। इन दोनों का जो डिसएडवांटेज अब आप लगा के चल सकते हैं वो ये है कि ये जब तक वहाँ पर टाइम देंगे इन्हें तब तक इनकम आएगी। जैसे कि मैं देखूँ अगर आप जॉब पे हो आप जब तक जॉब जाओगे है ना? अगर आपने जॉब छोड़ दी तो आपको वहाँ से इनकम नहीं आएगी है ना? जब तक आप Active हो Active होके वर्क कर रहे हो तब तक आपको इनकम आ रही है। ऐसे ही सेल्फ एम्प्लॉयड में है जब तक आपकी दुकान खुलेगी तब तक पैसा आएगा जिस दिन दुकान में ताला लग गया उस दिन पैसा आपको एक भी रुपए नहीं आएगा। क्योंकि आपने अपना जो बिज़नेस है जो अपना वर्क है वो ऑटो पायलट मोड पे नहीं किया हुआ। आपने किसी तरह की फ्रेंचाइजी नहीं दी हुई कि आपको रॉयल्टी इनकम आएगी है ना? ये सारी चीज़ें अलग हैं। एंड राइट क्वाड्रेंट की मैं बात करूँ बिज़नेस ऑनर बिज़नेस ऑनर वो होता है जो मतलब कि जिसके एक बिज़नेस नहीं चल रहे होते जिसके मल्टीपल बिजनेसेस चल रहे होते हैं ठीक है? इंडिया में बोल लो या इंडिया से बाहर भी बोलो है ना? तो उसको फ्रेंचाइजी बिज़नेस बोलते हैं। अगर वो कहीं भी बैठा है है ना? पर उसको रॉयल्टी आ रही है उसको बैठे बैठे इनकम आ रही है। और इन्वेस्टर वो होता है जो पैसे से बोल सकते हो पैसा बनाता है। जैसे अपना स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है ना अपना क्रिप्टो में इन्वेस्ट करता है रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करता है रेंटल प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट करता है तो उसको बोलते हैं इन्वेस्टर। इन दोनों कैटेगरीज में फ़र्क सिर्फ़ इतना है ई और एस कैटेगरी से 95 परसेंट लोग बिलोंग करते हैं। मतलब 95 परसेंट Belongs to E and S category. 95% लोग बिलोंग करते हैं ई और एस कैटेगरी से एंड 5% जो कैटेगरी होती है वो बिलोंग करती है बी और आई कैटेगरी से, है ना? बिजनेस और इन्वेस्टर की कैटेगरी से बिलोंग करती है। बट अगर मैं कैपिटल की बात करूँ, दुनिया का जो सबसे ज्यादा जो पैसा होता है वो किसके पास होता है? वो बिजनेस ऑनर के पास और इन्वेस्टर के पास होता है। मतलब 95% जो प्रॉफिट है वो 5% लोगों के पास है और ओनली 5% की जो कैपिटल है पूरे वर्ल्ड की वो 95% लोगों के पास है। इसलिए देखा होगा आपने कि इतना ज्यादा गैप क्यों है, मतलब अमीर है वो बहुत ज्यादा अमीर होता जा रहा है और गरीब है वो बस अपने खर्चे पूरे कर रहा है, अपने मतलब सरवाइव कर रहा है, जैसे भी कर रहा है बट सरवाइव कर रहा है, है ना। तो ये चीज है। अब हमें समझना पड़ेगा कि हमें कैसे बिजनेस ऑनर की कैटेगरी में आना है, हमें अपने वर्क को हमें पैसिव इनकम पे कैसे लेके आना है, उस चीज की हमें नॉलेज यहाँ पे चाहिए, ठीक है। सो अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, some people work very hard but their salary is very less, they couldn't even fulfil their dream. Some people work a little hard and earn a lot of money. कुछ मतलब बहुत ही कम मेहनत करते हैं पर उनको बहुत ज्यादा पैसा आता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक पाइपलाइन बिछा रखी होती है, आप बोल सकते हो। उन्होंने क्या किया होता है, एक सिस्टम तैयार किया होता है जिस सिस्टम की हेल्प से उनको अनलिमिटेड इनकम आ रही है, है ना। Fine, because 95% people find an extra source of income. उनको एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम जैसे कि पार्ट टाइम कर लिया, कभी यहाँ कर लिया, कभी वहाँ कर लिया, बट पाँच परसेंट लोग ना अपने इनकम का पैटर्न ही चेंज कर देते हैं, अपनी इनकम का पैटर्न वो चेंज कर देते हैं। अब जो Active इनकम होती है, Active इनकम में क्या होता है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि रेगुलर वर्क करना पड़ता है आपको रेगुलर इनकम लेने के लिए। No work no income. Passive income में क्या है, वन टाइम वर्क और लाइफ टाइम की इनकम आपको मिलती है। Passive इनकम में आपको काम एक एक बार करना पड़ता है बट आपको लाइफ टाइम इनकम मिलती है। अब Active इनकम के जो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने आपको पॉइंट्स लिखे हुए हैं यहाँ पे। You have to involve actively, you will work and get salary. आपको एक्टिवली इन्वॉल्व होना पड़ता है और तब जाके आपको आपकी सैलरी मिलती है। You have no other ways to make income. आपके पास और कोई रास्ता नहीं होता। अगर आप जैसे Active इनकम में इन्वॉल्व हो तो आपके पास और कोई रास्ता नहीं होता दूसरा सोर्स ऑफ इनकम क्रिएट करने के लिए। You have to do some kind of effort और some kind of work. No work no pay. Your time your money. आपका टाइम इन्वेस्ट हो रहा है तब आपको इनकम आ रही है। You did not have time to learn extra skills. और आपको पता है कि अगर आप जॉब में इन्वॉल्व हो, जॉब में इन्वॉल्व हो तो हमें होता क्या है कि हमारे पास ऐसे ना एक्स्ट्रा स्किल्स को लर्न करने के लिए टाइम नहीं मिलता, क्योंकि हम इतने टायर्ड हो जाते हैं, बोल सकते हो ओवर टाइम करके इंसेंटिव को क्वालिफाई करने के लिए, कि हमारे पास ना उस ऐसा टाइम ही नहीं होता कि हम किसी एक्स्ट्रा स्किल्स को सीखें इस नाइन टू फाइव के सर्कल से या रैट रेस से के सर्कल से बाहर आने के लिए, है ना।
बट पैसिव इनकम में क्या होता है कि income in which you will not actively involve जिसमें आप एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं हो लाइक रेंटल प्रॉपर्टी जैसे कि अगर मैं बात करूँ, आज बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है ये प्रॉपर्टीज़ में और वहाँ पे उन्होंने मतलब कि जो वो उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो एज अ रेंट दी हुई हैं, उनको मंथली रेंट आ रहा है अच्छा है ना? और कई लोग कंपनी के शेयर्स परचेज कर लेते हैं, है ना? जिसमें कि जैसे जैसे कंपनी ग्रो करती है तो उनको उनके शेयर्स में से प्रॉफिट आना स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी है मैंने you can achieve big goals through this type of income हम Passive Income से जो इनकम आती है उसको अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करके अच्छे अच्छे गोल्स को अपना अचीव कर सकते हैं। Enough time to learn new skills हमारे पास बहुत टाइम होता है, इतना टाइम होता है कि हम न्यू स्किल्स को लर्न कर सकते हैं और एक्स्ट्रा चीज़ों को सीख कर और कुछ इनोवेटिव कर सकते हैं। और पैसा पैसे को अट्रैक्ट करता है यहाँ पे। अब जैसे एग्जांपल दूँगा मैं आपको, एक मैथ्स का टी मैथ्स का टीचर है स्कूल में, है ना, उसकी सैलरी ज़्यादा नहीं, सिर्फ फोर्टी थाउजेंड लगा, लगा लो, और वो अगर एक्स्ट्रा मतलब एक्स्ट्रा इनकम अर्न करना चाहता है तो वो क्या करेगा? नाइन्टी फाइव परसेंट लोग क्या क्या करेंगे एक्स्ट्रा इनकम के लिए? वो ज़्यादा से ज़्यादा कोचिंग सेंटर ओपन कर लेंगे, वो ट्यूशन ओपन कर लेंगे, राइट? स्टिल वो रिच पीपल की अगर मैं कैटेगरी की बात करूँ तो उसमें नहीं आएँगे, because उन्होंने अपने इनकम का पैटर्न चेंज नहीं करा है, ठीक है। उन्होंने देखा जाए डिफरेंट सोर्स देखा है पर पैटर्न चेंज नहीं करा है। यहाँ पर भी उनके साथ वही है, जैसे कोचिंग सेंटर बंद, जैसी ट्यूशन बंद, इनकम आना बंद। Okay, so how teachers can earn five lakh a month. अब टीचर्स कैसे अर्न कर सकते हैं? उनको क्या करना पड़ेगा, थाउजेंड स्टूडेंट्स को ना, अगर उनकी उनसे पाँच सौ रुपये भी उनको फीस आ रही है, फाइव हंड्रेड भी फीस आ रही है हजार बच्चों से, तो कितना बनता है? पाँच लाख बनता है। अब एक बारी में हजार बच्चों को पढ़ाया कैसे जाए, सबसे बड़ा सवाल तो ये है। ऑनलाइन लाइव कोचिंग क्लासेस देकर, बट स्टिल वो Active इनकम में ही काउंट होएगी, है ना। अब इसे कन्वर्ट किस तरह करना है, कन्वर्ट किस तरह कर सकते हैं? अपने लेक्चर्स को रिकॉर्ड करके और ई बुक्स की फॉर्म में, ई बुक्स की फॉर्म में, ऑडियो विजुअल्स की फॉर्म में, प्रेजेंटेशंस की फॉर्म में उसको सेल कर सकते हैं, ओके, जिससे कि रॉयल्टी इनकम वहाँ से आनी आपको स्टार्ट हो, हो जाएगी, right. And one time recording and they can sell many times. एक बार रिकॉर्ड करना है बट उसको एज अ पॉडकास्ट बोल सकते हो, मतलब किसी भी फॉर्म में उसको सेल कर सकते हैं एनी टाइम, है ना। और Passive Income देखा जाए यहाँ से उनको आनी स्टार्ट हो जाती है, बट उतनी फास्ट नहीं है, बट हाँ एक Passive Income का सोर्स आप बोल सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि सिलेबस चेंज होता रहता है ना, चैप्टर्स चेंज होते रहते हैं, तो जो Passive Income है वो लिमिटेड टाइम तक है। So two type of passive income are there, passive income with compounding effect, जिसमें हमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मिलती है, passive income without compounding effect जो मैंने अभी बताई आपको वो विदाउट कंपाउंडिंग इफेक्ट मैंने बताई है, पर जो मैं अब बताने जा रहा हूँ वो बताने जा रहा हूँ मैं कंपाउंडिंग इफेक्ट के साथ।
Passive income without compounding effect क्या है? If you have any special talent like singing चलो ये तो ऑफ़ द टॉपिक है। हाँ passive income with compounding effect a good business for a good business you have to invest a lot of money जैसे हमें शेयर्स परचेज करने पड़ेंगे, ठीक है? और बहुत सारा पैसा चाहिए शेयर्स को परचेज करने के लिए बट यहाँ पे ध्यान हमें ये रखना पड़ता है कि आ, हमारा यहाँ पे रिस्क फैक्टर भी है मतलब रिस्क भी है हमारा यहाँ पे पैसे का लॉस भी हो सकता है। जैसे पीछे हमने कोविड जब नहीं आया था ना तो काफी शेयर्स परचेज किए हुए थे है ना? तो हमारा खुद लॉस हुआ था उसमें जैसे ही अपना कोविड आया तो सारे शेयर्स जो हमने महँगे मतलब अच्छे रेट में खरीदे हुए थे वो सारे मतलब कि इतने नीचे आ गए कि अभी तक वो ऊपर नहीं आए हैं है ना? तो देखा जाए जो डिपेंडेंट ही उस इनकम पे है तो उसका तो अच्छा खासा लॉस होगा ही होगा है ना? तो it need a lot of money with a heavy risk काफी हैवी रिस्क है जो हमें देखना पड़ता है। Best way to get passive income so so, अगर मैं हमारी इंडस्ट्री से Passive Income को मैं रिलेट करूँ तो नेटवर्क मार्केटिंग बेस्ट इसलिए है ठीक है बेस्ट इसलिए क्योंकि यहाँ पे Passive Income हमें कंपाउंडिंग इफेक्ट के साथ मिलती है। You can start a network marketing with a small amount of money ठीक है हमारे यहाँ पे कोई लाखों में ना करोड़ों में यहाँ पे कुछ इन्वेस्ट नहीं हो रहा। सो, उस हिसाब से देखा जाए तो कोई रिस्क नहीं है इस बिजनेस को स्टार्ट करने में। You can learn lot of things in this business और अगर मैं uh, इस स्लाइड की मैं बात करूँ तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ the next trillion dollar industry ठीक है पॉल्सन पिल्जर अमेरिकन इकोनॉमिस्ट है उन्होंने ये प्रिडिक्शन करी थी कि next trillion dollar industry health की इंडस्ट्री बनने जा रही है। और हमारी जो इंडस्ट्री है फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स की बात करूँ अगर मैं वो हेल्थ पे डील कर रही है। और हेल्थ सेक्टर आपको पता है कि कितनी ज्यादा इस इस सेक्टर की नीड है आज मार्केट में। बड़े बड़े हॉस्पिटल्स को आप देख लो तो वो प्रॉफिट में ही चल रहे होते हैं है ना? क्योंकि बीमारी अगर मैं बोलूँ तो वो कभी कम नहीं हो सकती उसने बढ़ना ही बढ़ना है क्योंकि जिस हिसाब से हमारी आ, हमारा मतलब कि आ, हमारी डाइट है है ना? तो ये चीज ये चीजें कभी कम नहीं होने वाली क्योंकि पेस्टिसाइड यूरिया खाद कीटनाशक स्प्रे डाला जा रहा है है ना? और पीछे एक सर्वे आया था कि कितने लोगों को इतने मतलब कि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट ऐसे लोगों को पता ही नहीं है कि उनको अपना कैंसर जैसी प्रॉब्लम भी है। बेशक हो सकता है वो स्टेज वन हो या स्टेज फोर हो क्योंकि इंडिया में मोस्ट ऑफ द टाइम क्या हमें स्टेज फोर्थ में पता लगता है कि हाँ कैंसर है। तो ये चीज़ रियल है। बाकी W F T S A global sales report 2017 17 की अगर मैं बात करूँ तो देख सकते हैं कि यूएसए की जो टर्नओवर है वो कितनी है? Two lakh forty four thousand three hundred crore China की कितनी है कोरिया की कितनी है और देख सकते हैं इंडिया की कितनी है। और आज क्या चल रहा है 2023 चल रहा है। ये जो टर्नओवर है बहुत अच्छे लेवल पे बढ़ चुकी है। और इसीलिए आप हमारी इंडस्ट्री में अगर अचीवर्स देख रहे हैं, जैसे कि कल भी हमारी टीम में एक ने अपनी फैमिली को मतलब बहुत अच्छी चीज़ गिफ्ट करी थी, एक घर गिफ्ट किया था और एक किसी ने एक लग्जरी कार परचेज करी थी और इवन इसी मंथ हमारी टीम में मतलब बहुत बड़ी अचीवमेंट आ रही है है ना? तो डे बाय डे बहुत ही कम टाइम में इतनी ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे बिगनर कर किस तरह रहा है? वो इस तरह कर रहा है बिकॉज़ क्या है ना कि ये इंडस्ट्री आपको कंपाउंडिंग इफ़ेक्ट में अपना ग्रोथ दे रही है, ठीक है? यहाँ पर हमें क्या करना पड़ता है? हमें यहाँ पे सोशल मीडिया की हेल्प से अपनी ब्रांड को प्रमोट करना होता है, ठीक है? सोशल मीडिया की हेल्प से जब लाइक माइंडेड पीपल हमारे साथ अटैच होते हैं, जिनका जिनका भी विजन ऐसा ही है जैसा हमारा है लाइक बिज़नेस करना है है ना? बट इत, इतना ज़्यादा कैपिटल नहीं है तो वो हमारे साथ कनेक्ट होकर यहाँ पे एक अंपायर बिल्डअप कर सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। और डिस्ट्रीब्यूटर्स हमारे साथ जब जब कनेक्ट होते हैं तो उनकी टर्नओवर के हिसाब से भी हमको कुछ परसेंटेज आना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है? तो इनडायरेक्टली देखा जाए प्रोडक्ट तो मूव हो रहा है प्रोडक्ट तो मूव हो रहा है बट वो हम नहीं कर रहे, है ना? तो ये तो चीज़ें काफ़ी मतलब छोटे लेवल पे आपको बताई हैं, जब हमारी बड़ी बड़ी ट्रेनिंग्स में आप आते हो, जैसे मार्केटिंग प्लान वगैरह में, तब आपको पता लगता है कि ये चीज़ हम स्मार्टली किस तरह कर रहे हैं सोशल मीडिया से। ओके अब देखा जाए ट्रेडिशनल मॉडल और हमारे डायरेक्ट सेलिंग के मॉडल में क्या फ़र्क है, ठीक है? तो देख सकते हैं ट्रेडिशनल मॉडल में चीज़ दस रुपए की बनती है और कंज्यूमर तक आती आती वो सौ रुपए की हो जाती है। उसका रीजन सौ रुपए का होने का रीजन ये होता है बिकॉज़ बीच में ना काफ़ी लोग आते हैं, जैसे advertisement national distributor state distributor regional distributor wholesaler retailer ये जो सारे बीच में बिचौलिए हैं ना मिडल मैन बोलते हैं ना इनकी वजह से जो चीज़ दस रुपए की थी वो हम तक आती आती वो सौ रुपए की हो जाती है। अगर आप एग्जांपल मैं लूँ, जिस फ़ोन से आप मेरा सेशन लगा रहे हो, है ना, उस फ़ोन की जो रियल कॉस्ट है वो हार्डली होगी वो दस हज़ार रुपए की होगी, बारह हज़ार की होगी। अगर वो फ़ोन एक लाख रुपए का है तो उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होगी वो पच्चीस हज़ार होगी ज़्यादा से ज़्यादा, है ना। बट बीच में इतने सारे टैक्सेस होते हैं, है ना, स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, तो वो अपना भी प्राइस लगाते हैं, जिस वजह से वो चीज़ बहुत ज़्यादा महँगी होकर बिकती है कंज्यूमर को। पर डायरेक्ट सेलिंग में क्या है, डायरेक्ट सेलिंग का मतलब ये होता है डायरेक्ट हमें कंज्यूमर तक वो चीज़ पहुंचानी है, है ना। तो फॉरएवर के बाद सीधा डिस्ट्रीब्यूटर आता है, डिस्ट्रीब्यूटर के बाद सीधा आता है कंज्यूमर। तो जो बीच का जो प्रॉफिट होता है, जो वहाँ जाना था लाइक एक्टर्स में, जैसे एडवर्टीजमेंट में जाना था ब्रांड का, नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर में जाना था, वो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर का वो प्रॉफिट सीधा उसके पॉकेट में आता है। तो इस वजह से यहाँ पर के जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं जो अच्छे लेवल पे वर्क कर रहे हैं, जैसे कि ये नहीं मैं बोलूँगा कि दो मंथ में ही वर्क करके कोई डिस्ट्रीब्यूटर बहुत अच्छे लेवल पे ग्रो कर गया, नहीं, जिसको अच्छा एक्सपीरियंस है, जिसको सिक्स मंथ्स हो चुके हैं, जिसको वन वन ईयर हो चुका है, ना, उनकी मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, उनको बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाता है। अब फिक्की की रिपोर्ट में मैं बात करूँ, आप इस, इसको जाके चेक कर सकते हैं। सो, उसकी रिपोर्ट के according direct selling direct selling की जो पोटेंशियल है वो 2025 तक 64,500 करोड़ तक की इंडस्ट्री जा सकती है अकॉर्डिंग टू फिक्की रिपोर्ट। ओके।
बाकी इस इंडस्ट्री का जो मेन मेन हेडक्वार्टर है वो अपना एरिजोना यूएसए में और 1978 का स्टार्टअप है ये। और वर्ल्ड की ये टॉप लीडर है ये ब्रांड एलोवेरा पे और बी हाइव्स पे। और 160 ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे ये बिज़नेस अपना एक्टिवली रन कर रहा है। ओके, और ग्लोबली हमारे मोर देन सिक्स थाउज़ेंड ऑफ़िस हैं। इंडिया की मैं ब्रांचेस की बात करूँ तो हमारे इंडिया इंडिया में नाइनटीन टू ट्वेंटी के रीजनल ऑफ़िस हैं। हो सकता है आपकी ही स्टेट में हमारा कोई ऑफ़िस हो। पंजाब में तो दो से तीन आरडीओज हैं है ना? और दिल्ली में जैसे गुड़गांव में है दिल्ली में भी हमारा आरडीओ है। तो बहुत सारे ऐसी अच्छी अच्छी जगह हैं जहाँ पे हमारे आरडीओज हैं जहाँ शायद आपने विज़िट भी किया होगा। क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि मैं स्पेशली पेरेंट्स को बोलता हूँ कि अगर आपका बच्चा स्टार्ट कर रहा है ना इस इंडस्ट्री को तो एक बार आपको उस ऑफ़िस में खुद भी विज़िट करना चाहिए, जिससे आपको पता लगे कि हाँ जेन्युइनली यहाँ पे वर्क करवाया जाता है कि नहीं करवाया जाता। क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि हम कोई नई चीज़ स्टार्ट करते हैं तो पेरेंट्स को ना थोड़ा डाउट होता है कि हाँ सही जगह पे मेरा बच्चा गया है कि नहीं गया तो इसलिए हमें पेरेंट्स को एक बार हमें उस ऑफ़िस में विज़िट करवाना ज़रूरी है, जिससे कि काफ़ी जो डाउट्स हैं कन्फ्यूज़न है, वो क्लियर हो जाए, है ना? बाकी टर्नओवर की बात करूँ तो ट्वेंटी वन थाउज़ेंड करोड़ से ज़्यादा की इसकी टर्नओवर है। और वर्ल्ड की पहली ऐसी ब्रांड है जो वर्टिकली इंटीग्रेटेड है मीन्स कोई थर्ड पार्टी बीच में इन्वॉल्व नहीं है, हर चीज़ कंपनी की खुद की है। मशीन से लेके ज़मीन सारा कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट सारा ब्रांड खुद करती है, जिसकी वजह से बिज़नेस इतने टाइम से स्टेबल है। नहीं तो आपको पता है कि अगर मिडल मैन की इन्वॉल्वमेंट होना तो काफ़ी लाइक ये फ़र्स्ट कॉपी हो गया है ना, काफ़ी मिलावट हो गया मिक्सिंग हो गया, ये सारी होना स्टार्ट हो जाती हैं। पर इस वजह से because of vertically integrated क्या है कि इस ब्रांड ने अपना सब कुछ मेंटेन किया हुआ है क्वालिटी एवरीथिंग हर चीज़ ब्रांड ने मेंटेन करी हुई है। And best network marketing company का ऐसे 2016 में से अवार्ड मिला हुआ है। और एक I N C five hundred की लिस्ट है, ठीक है तो उसमें अपना को अपना प्रमोट किया गया था। और यहाँ पर एफ़ एल पी इंडिया के ऑफ़िस की मैं बात करूँ, जैसे मैं बता रहा था अभी आपको रीजनल ऑफ़िस की तो ये कुछ ऑफ़िस हैं जिनके मैंने यहाँ पे नहीं मेंशन किए हुए हैं। अहमदाबाद, बैंगलोर, दिल्ली, गोवा, हैदराबाद, ये सारे हमारे वो ऑफ़िस हैं जो टॉप पे चल रहे हैं हमारे इंडिया पे, है ना? और इंडिया का जो हेड ऑफ़िस है वो बांद्रा मुंबई में, और बांद्रा आपको पता है कि कैसी जगह है जहाँ पे मतलब कि मोस्ट ऑफ़ द सेलिब्रिटीज इसी एरिया के नियर डियर रहते हैं, है ना? तो यहाँ पे अगर कोई मुंबई से, महाराष्ट्र से तो जाके विज़िट कर सकता है, आज ही विज़िट कर सकते हैं। हमारा वहाँ पे अच्छा ऑफ़िस है, पता लगेगा आपको, ठीक है? और ये मैप के थ्रू आपको दिखाया गया है सारा कुछ। और यहाँ पे थोड़ा सा लिखा भी हुआ है the Indian chapter started in April 2000 and we currently have offices in 14 cities. ये स्लाइड पुरानी है, अब 14 की जगह 19 20 ये सिटीज़ में ऐसा है जो अपना ऑफिसेज हमारे हो चुके हैं। Future expansion plan to cover several other region. तो and we do not operate through any franchise or CNF agent. Motivated individual have to sign up with the company before building their own independent empire.
और आप देख सकते हो कि 2000 में अप्रैल में स्टार्ट हुई थी एफएलपी और टर्नओवर देखते हैं कि 2003 में टर्नओवर थी सेवन करोड़ और करते करते 2017 तक अपना वर्ल्ड की मतलब थर्ड नंबर पे फॉरएवर लिविंग अपना आ चुकी थी। तो इसकी ऑन एवरेज जो टर्नओवर है वो लगभग 500 करोड़ के नियर डियर रहती है। ओके आगे लेके चलता हूँ। बाकी देखो, बात पता क्या है कि मैन पावर की हेल्प से ना you can do anything man power एक टीम की हेल्प से आप अच्छा कर सकते हो। तो डिस्ट्रीब्यूटर्स अगर देखा जाए हमारे पास एक बहुत अच्छी कैपिटल नहीं है ना सेविंग्स नहीं है हमारे पास, और हमारे पास देखा जाए एकेडमिक नॉलेज भी इतनी नहीं है हमें, हम एवरेज स्टूडेंट्स हैं एवरेज स्टूडेंट है, या फिर बोल सकते हैं कि हमारे पास कोई स्कोप नहीं है स्कोप नहीं है, या हम जॉब करके भी अंडर एम्प्लॉयड है। कई बार क्या होता है कि हम आ, हमने अच्छा स्कोर किया होता है हमारे अच्छे मार्क्स आए होते हैं है ना? हम आ, हमारे पास बहुत सारी डिग्रीज होती हैं बट स्टिल हम अंडर एम्प्लॉयड की कैटेगरी में आते हैं मतलब हमें जितना हम डिजर्व करते हैं उतनी हमें सैलरी नहीं मिल रही है ना? तो अगर आप ये इन प्रॉब्लम में हो या इस इसमें अपना सफ़र कर रहे हो तो क्या कर सकते हो? आप इस इंडस्ट्री को अपना ज्वाइन कर सकते हो स्टार्ट कर सकते हो इस इंडस्ट्री की हेल्प से और एक साइड इनकम का सोर्स मैं तो बोलूँगा अगर इसे एज अ करियर भी चूज़ करते हो ना तो इसमें कोई कोई गलत बात नहीं है because इस इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे लोग हैं हमारे ही साथ कनेक्टेड हैं जो मंथली टू लाख से लेके, ठीक है मंथली सिक्स लाख से लेके हमारे साथ ही अर्न कर रहे हैं, ठीक है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो वहाँ, वो उस स्टेट से हैं, वो फलानी स्टेट से हैं, वो हमारे ही ग्रुप से हैं, जिस ग्रुप का आप पार्ट ऑफ़ विन कम्युनिटी में, क्योंकि विन कम्युनिटी में ऐसे ऐसे लीडर्स भी हैं जो मंथली सेवन लैक्स भी अर्न कर रहे हैं। एंड हमारी टीम ट्वेंटी थ्री में जो हमारा पूरा मतलब ट्वेंटी थ्री का ग्रुप है, उसमें ऐसे ऐसे अचीवर्स भी हैं जो मंथली फिफ्टीन लाख भी अर्न कर रहे हैं, है ना? और फिफ्टीन लाख तो शायद एक अच्छी एमएनसी का ना साल का पैकेज भी नहीं होता। बट मैं ये आपको मंथली इनकम की मैंने बात बताई है मतलब fifteen lakh in a single month, fifteen lakh in a single month, okay? So देखा जाए अगर हम किसी गवर्नमेंट सेक्टर में भी है, अगर हमारी मंथली इनकम फिफ्टी थाउज़ेंड भी है तो भी वो साल की छह लाख बनती है है ना? तो यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस इंडस्ट्री की पोटेंशियल क्या है। बाकी होता क्या है कि स्टार्टिंग में ना पेरेंट्स पेरेंट्स इश्यू आता है बच्चों को, बिगनर्स को, कि ये नहीं मान रहा, वो नहीं मान रहा। तो देखो यार, करियर आपका है, है ना, लाइफ आपकी है, तो तो डिसीजन भी आपका होना चाहिए, है ना। और जो इंसान अपने करियर को को लेकर अप, अपनी आवाज़ ऊँची नहीं कर सकता तो वो क्या ही करेगा लाइफ में, है ना। अगर आप अगर धोनी को अपना आइडल मानते हो, है ना, महेंद्र सिंह धोनी को, सचिन तेंदुलकर को अपना आइडल मानते हो, विराट कोहली को मानते हो, तो उनकी बायोग्राफी भी जाके पढ़नी जरूरी है कि उन्होंने क्या क्या चीजें मतलब कि देखा जाए सेक्रीफाइस किया उन्होंने अपनी सक्सेस के लिए, है ना। बहुत सारी चीजें हैं, तो हमें उन, उन उनके सक्सेस एथिक्स को भी फॉलो करना है अगर हमें सच में उनको अपना आइडल मानते हैं और हमें उनकी तरह बनना है, है ना। आइडल मानना अच्छी बात है, पर अगर वैसा बनना है तो उनके सक्सेस एथिक्स को भी हमें फॉलो करना चाहिए।
अगर आपको लग रहा है कि हाँ सवेरे छह बजे उठ के मेरा कुछ बन सकता है तो उठना उठना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं बन सकता फिर सोए रहो। सो मैन पावर बाकी देखो एक ये इंडस्ट्री दो मेजर इश्यूज़ पे वर्क कर रही है। First is health problem second is wealth problem और दोनों की देखा जाए ना इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है। हेल्थ प्रॉब्लम और दूसरा बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट और we are dealing in two projects health and wealth और ये बिज़नेस रिकमेंडेशन का बिज़नेस है। इस बिज़नेस में आपने सिंपली रिकमेंड करना है, ठीक है? और because everyone needs a good health and everyone needs a platform to earn money बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको टाइम टू टाइम हमारे इंडस्ट्री में जब आप स्टार्ट करेंगे तो पता लगेगा। बाकी हाँ ये सारे वो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छे लेवल पे हार्ड वर्क किया है और एक हमारी इंडस्ट्री का एक इंसेंटिव है जिसे बोलते हैं चेयरमैन बोनस, इन्होंने वो अचीव करा है। देख सकते हैं यहाँ पे मिस्टर सुनील गुप्ता सर जिनका मैंने इंटरव्यू लिया था पीछे पीछे लगा लो दो महीने पहले की बात है, मैंने इंटरव्यू लिया था मिस्टर सुनील गुप्ता सर का, जिसमें इन्होंने बताया था कि मैं फॉरएवर से लगभग अपना more than twenty five crore में अर्न कर चुका हूँ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आनंद गांधी प्रेम सुजाता राजन, है ना, प्रभजोत सिंह सैनी। तो ये वो अचीवर्स हैं जिन्होंने फॉरएवर लिविंग से बहुत अच्छे लेवल पे वर्क किया है, हार्ड वर्क किया है और आज ट्रेन कर रहे हैं बिगिनर्स को, ठीक है। सो गाइज I hope यहाँ तक आपको जो जितना भी मैंने सेशन बताया है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अब कितने पार्टनर्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं? और देखो सोशल मीडिया का ना हमें पता होना ज़रूरी है, हमें यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, इन सब की हमें नॉलेज होनी ज़रूरी है। नॉलेज नहीं है तो वो नॉलेज दी जाएगी, क्योंकि हमारा जो बिजनेस रहेगा वो सारा का सारा ऑनलाइन रहने वाला है, है ना, तो इसकी नॉलेज होनी ज़रूरी है। So how many of you are excited? मैं देख पा रहा हूँ मुझे जूम में काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं और यूट्यूब पे भी हमारा जो लाइव सेशन चल रहा है उसमें भी बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है। तो मैं आपको एक एक क्वेश्चन पुट करने वाला हूँ अपने इंस्टाग्राम पे, वहाँ जाके मुझे जल्दी से रिप्लाई दें, मुझे अपना रिव्यू दें दैट आज का सेशन कैसा गया। ये uh, मेरा यूज़र नेम है P V N underscore Soni, इसका स्क्रीनशॉट ले लो इस स्लाइड का, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको uh, अच्छे से पता लगेगा कि कहाँ पर आपने जाके अपना रिव्यू देना है। मेरी स्टोरी पे एक क्वेश्चन होगा और उस क्वेश्चन का रिप्लाई पर वही इंसान दे जो सच में वाकई में सीरियस है और जेन्युइनली हमारे साथ बढ़ना भी चाहता है आगे। वो रिप्लाई मत करे जो uh, सिर्फ टाइम पास करने के लिए आ रहे हैं या फिर उनके पास मतलब कि लाइक एक बोल सकते हो एक एक गट्स एटीट्यूड नहीं है, है ना। तो हमें सिर्फ वो टेक्स्ट करे, वो रिप्लाई करे जिसने जेन्युइनली आगे बढ़ना है और हम उसी को सिलेक्ट करेंगे जिसके अंदर एक अच्छा लर्निंग एटीट्यूड रहेगा। Okay guys, so hope so आपको जो मैंने चीजें बताई हैं वो क्लियर होगी होंगी। ओके।
और स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। बाकी यहाँ पे जाके मेरी हाईलाइट्स को ज़रूर चेक करें। हाईलाइट्स में जब आप चेक करेंगे तो आपको काफ़ी पता, कुछ पता लगने वाला है कि हमने जैसे ऑफलाइन के टाइम पे हम कैसे वर्क करते थे। आज तो सारा कुछ सिस्टम ऑनलाइन है, बट ऑफलाइन के टाइम पे अपना ही मजा था। तो जाके ये स्लाइड ज़रूर चेक करना, पानीपत कैथल अम्बाला, है ना, ये सारी चीज़ें चेक करनी बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। So okay guys, all the very best, wish you good luck. और जैसा भी सेशन लगा है मुझे रिव्यू में ज़रूर बताएँ कि कैसा गया रिव्यू। और इस चैनल में अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं, ये हमारे विन कम्युनिटी का चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लें। जिस चीज़ को सब्सक्राइब करने से आपको पता लगेगा कि इसमें ना कि सिर्फ मेरी ट्रेनिंग, इसमें बहुत सारे ऐसे, ऐसे ट्रेनर्स हैं जो वर्ल्ड क्लास ट्रेनर हैं, उनकी आपको नॉलेज जब मिलेगी तब आपको पता लगेगा कि इस इंडस्ट्री में बहुत कुछ है सीखने के लिए, है ना। जैसे हमने काफ़ी सिंगर्स के चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ, गाने सुनते हैं, बहुत कुछ करते हैं, पर अगर आप एक नॉलेज के चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आपको पता लगेगा कि मैं सच में ऑनलाइन इनकम कैसे अर्न कर सकता हूँ और अपने माइंड को ना फाइनेंशियली कैसे और ज़्यादा अवेयर कर सकता हूँ। ठीक है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, जिस बेल आइकन में आपको पता लग जाएगा कि ट्रेनिंग है तो नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा, है ना। तो सारी एक्टिविटी को फॉलो करें। और अब मिलते हैं इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे मैंने आ, मैं रिव्यू का एक क्वेश्चन है वो डालने वाला हूँ, मुझे वहां पे रिव्यू दें। Okay, so all the best. And guys, business के अपडेट्स के लिए अगर चाहें तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, जिसमें आपको बिजनेस की जो सारी अपडेट्स हैं वो वहां पे मिलती रहेंगी, because हम लाइव आकर काफी बिजनेस के बारे में अपडेशन मतलब प्रोवाइड करते हैं वहां पे। जैसे हमारा इवेंट होने वाला है तो उसके बारे में भी बहुत कुछ आपको पता लगेगा। So do follow on Instagram.